कॉपर वाइंडिंग Double motor है तो ये भारत में बनी हुई मशीन है और बहुत अच्छी चलती है, इसलिए इसका स्प्रे इतना अच्छा है।
जी।
आपको यहाँ पर आराम से दिखेगा कितनी बैटरी रह गई है, ये देखिए आप। हमने पचास मीटर पाइप लगा रखा है, आप देखिए, और हम यहाँ पे बागवानी कर रहे हैं।
जी।
बागवानी में स्प्रे कर रहे हैं और ये देखिए बिल्कुल चोटी तक आपका पानी जा रहा है। तो मशीन यहीं से बंद करनी है तो इस तरह से आप इसको इधर घुमाकर मशीन को बंद भी कर सकते हैं।
जी।
ये देखिए चला है तो ये देखिए।
ये ऑन हो गई। पीयूष जी पीयूष जी पीयूष जी ये हाथ में आपने क्या सूटकेस सा ले रखा है?
जी सर। सर ये हमारी सूटकेस मशीन है, किसान एग्रो की सूटकेस मशीन।
किसान एग्रो की सूटकेस मशीन क्या काम करती है ये?
जी हाँ सर। सर ये पोर्टेबल बैटरी स्प्रेयर है और भारत में पहली बार किसान एग्रो लेकर आ गया है ड्रिप इरिगेशन के लिए मशीन।
इस हम्म। ये स्प्रे करती है?
जी हाँ सर, ये स्प्रे मशीन है।
मुझे तो ये लग नहीं रहा, मुझे तो ऐसा लग रहा जैसे शादी ब्याह में जाने का एक सूटकेस है, रेडियो है ये।
सर ये किसान एग्रो ने इतना प्यारा मॉडल बनाया है कि आपको लगेगा ही नहीं आप स्प्रे करने जा रहे हैं, ऐसा लगेगा आप कहीं घूमने जा रहे हैं हाथ में लेके सूटकेस।
जी। अच्छा। चलाना, चलना।
ये देखिए सर, कितना इतना स्मार्ट पीस हमने ये बनाया है, आपको ऐसा लगेगा आप इसको लेकर कहीं शादी ब्याह में जा रहे हैं।
अरे ऐसे लेके। जी। तो ये सूटकेस स्प्रे मशीन है। तो पहले मुझे स्प्रे करके दिखाओ ये कैसे काम करती है।
जी सर, मैं सीधा चला के ही दिखाता हूँ सर। ये देखिए आप, ये देखिए सर,
ये रे गजब, मतलब 25 फुट लंबा जा रहा है स्प्रे भी।
25 से 30 फुट लंबा स्प्रे करती है सर हमारी मशीन।
ये तो देखो 25 फुट लंबा स्प्रे जा रहा है, ये देखिए।
जी बिल्कुल, ये देखिए आप, ये देखिए, इधर देखिए सर, ये देखिए 30 फुट लंबा स्प्रे करेगी बिल्कुल आराम से।
जी। ये भाई ये देखिए। अच्छा इससे फोगिंग भी बन जाती है।
जी सर, यहीं से आप, यहीं से आप फॉगिंग बना सकते हैं इसको, ये इस तरह से, ये देखिए, ये देखिए आप।
फोगिंग बनाना। अच्छा ये इधर से गन से। और गजब की बिल्कुल ही पानी को बिल्कुल धुंध बना दिया इसने ये।
जी सर बिल्कुल,
ये देखिए भाई कितना ज़बरदस्त फोगिंग आ रहा है इससे।
फॉगिंग में भी आराम से 8 से 9 फीट का एरिया लेके चलती है ये। ये देखिए आप इस तरह से, ये देखिए, ठीक है सर।
अच्छा जी।
इसमें हमने 30 फीट का पाइप लगा रखा है, आप अगर लंबा पाइप लगाना चाहें तो 300 फीट तक लगा सकते हैं।
जी जी। अच्छा। 300 फीट तक।
जी आप वहाँ पे हमारी मशीन रखी है, आपको अगर मशीन यहीं से बंद करनी है तो इस तरह से आप इसको इधर घुमाकर मशीन को बंद भी कर सकते हैं।
और सूटकेस वहाँ रखा है ये। जी।
ये देखिए, ये ऑटोमेटिक यहाँ से बंद हो गई है और मैं दिखाऊँ आपको मशीन भी हमारी बंद हो गई है, यहाँ पे मशीन चल नहीं रही है।
ये ऑटोमेटिक बंद हो गई। अच्छा जी।
ये देखिए सर, मशीन भी यहाँ पर बंद हो गई है हमारी।
हाँ मशीन बंद होगी।
इसको दोबारा चलाएं तो ये देखिए यहाँ से ऑन हो गई है।
ये ऑन हो गई। भाई ये तो भारत के अंदर पहली बार पोर्टेबल बैटरी सूटकेस स्प्रे मशीन.
जी सर, सूटकेस स्प्रे मशीन, जी बिल्कुल।
भाई हमारे कई किसान आपने शुरू में ही कहा कि भारत में पहली बार किसान एग्रो ड्रिप इरिगेशन में सिस्टम भी लेकर आया कुछ ऐसा।
जी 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 सर।
क्या है और इसके साथ कैसे है, कहाँ कहाँ इसे किसान इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ा इसके बारे में बताइए।
सर आज तक क्या होता था, किसान भाई जो है ड्रिप इरिगेशन में जुगाड़ लगाते थे।
जुगाड़ की अब ज़रूरत नहीं है।
जी।
हमने डेडिकेटेड ड्रिप इरिगेशन के लिए ही एक मशीन बना दी है।
अच्छा जी।
अभी तक हम क्या करते थे, इस मशीन को सिर्फ़ पोर्टेबल बैटरी स्प्रेयर थी है।
हम्म।
जो किसान भाई नहीं चाहते कमर पे 20 लीटर की टंकी टांग के चलना, उनके लिए मशीन मंगाई थी।
हम्म हम्म।
आप इसमें 300 फीट तक का पाइप लगाइए और इसको चलाइए।
अच्छा। यानी कि 300 फीट लंबा पाइप भी लगा, सौ मीटर पाइप भी लगा सकते हैं।
हाँ जी सर, इसमें आप 300 फीट तक का पाइप लगा सकते हैं।
अच्छा जी।
इसके अलावा अब हम इसके साथ एक ड्रिप इरिगेशन किट भी दे रहे हैं, जो कि किसान भाइयों की मांग थी कि जी हमें ड्रिप इरिगेशन में लगानी है मशीन, कैसे लगाएँ, उन्हें किट अलग से लेनी पड़ती थी।
जी। अच्छा।
हमने ये किट इसके साथ ही दे दी, आपको डायरेक्ट यहाँ से इसको कनेक्ट करना है और आप इसको ड्रिप इरिगेशन में लगा के चला सकते हैं।
अब ये बताओ, ये चार्ज होकर तब स्प्रे करती है, इसके अंदर कोई वो पेट्रोल वगैरह नहीं डालना, तो क्या क्या मोटर लगी हुई है इसमें?
जी जी सर बिल्कुल। जी सर मैं बताता हूँ आपको, मैं इसकी स्पेसिफिकेशन की बात अब करता हूँ।
जी।
इसके अंदर copper winding double motor battery लगी है।
हम्म।
कॉपर वाइंडिंग डबल मोटर है तो ये भारत में बनी हुई मशीन है और बहुत अच्छी चलती है, इसलिए इसका स्प्रे इतना अच्छा है।
कॉपर बाइंडिंग की, वो भी ओरिजिनल।
जी सर, कॉपर वाइंडिंग, हाँ जी sir, original copper winding motor है।
जी।
उसके बाद 12 वोल्ट 14 एम्पियर की बैटरी लगी है।
हम्म।
इसकी जो पूरी बॉडी है ये इन प्लास्टिक की बॉडी है, ठीक है सर, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर भी।
जी।
इसके अलावा हमने इसमें एक बहुत बढ़िया चीज़ दे दी सर, पीछे जो है यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर हमने बैटरी इंडिकेटर दे दिया है।
जी। अच्छा, बैटरी का इंडिकेटर है ये।
जी सर, आप जैसे फ़ोन में दिखता है ना दस परसेंट बैटरी रह गई, बीस परसेंट रह गई, आपको यहाँ पर आराम से दिखेगा कितनी बैटरी रह गई है।
जी। अच्छा अच्छा जी।
ये देखिए आप, इस तरीके से आपको।
एक बटन दबाएँगे एक मोटर चलेगी ये।
जी सर, ये दो दो बटन इसीलिए हैं, अगर आप एक चलाएँगे तो एक मोटर चलेगी, दोनों बटन दबा देंगे दोनों मोटर चलेगी।
और ये ये बराबर में क्या है ये?
यहाँ पर ये चार्ज होती है सर इस जगह से।
अच्छा, चार्जिंग सिस्टम का है ये।
हाँ जी सर,
बहुत ही गजब, पूरा सूटकेस दे दिया आपने तो ये।
बिल्कुल सर, हमने पूरा सूटकेस दे दिया है।
ये हाथ में क्या ले रखा है?
सर ये पीछे का इनलेट है, जहाँ पर आपको पीछे वाला पाइप लगाना होता है, आपको सीधा एक क्लिक में पाइप आपका कनेक्ट हो जाता है।
हम्म। अच्छा, जैसे इसमें कैसे कर रखा है आपने बताइए।
हाँ जी सर, ये देखिए यहाँ पर हमने लगा रखा है, जो मैं लगा के दिखाता हूँ आपको। ये पाइप हमने यहाँ से कनेक्ट कर रखा है, आपको यहाँ से सीधा पाइप कनेक्ट करना है और इसको इस तरह से निकाल सकते हैं।
अच्छा जी। हम्म। हम्म।
इसको लगाने के लिए सिर्फ एक क्लिक की आवाज़ आनी चाहिए इस तरह से, और ये कनेक्ट हो गया है।
ये कनेक्ट हो गया।
हाँ जी सर,
और ये आपने पूरा, ये कितने मीटर का फुट का पाइप है?
ये 10 फीट का हमने पीछे का पाइप दे रखा है, आप इसको ड्राम में डाल के आराम से चला सकते हैं।
जी।
हज़ार लीटर की टंकी जो आती है उसमें डाल के भी चला सकते हैं।
अच्छा।
जो किसान भाई करते हैं ऑर्गेनिक खेती, उसमें घनजना जीवामृत वगैरह बनाते हैं, उससे चला सकते हैं आराम से।
हम्म हम्म। जी।
आगे जो हम पाइप देते हैं ये है 30 फीट का होस पाइप, साथ में फ्री आता है।
हम्म।
इसके अलावा जो मैंने पीछे बताया इंटेक पाइप 10 फीट का आता है। इसके अलावा यहाँ जी ये लाल वाला, उसके अलावा ये आपको फास्ट चार्जर मिलेगा।
जी, ये लाल सा वाला। फास्ट चार्जर कितने एम्पियर का है ये?
हाँ जी सर, ये 1.7 एम्पियर का फास्ट चार्जर है सर।
कितने घंटे में चार्ज कर देगा?
ये जो आपकी इसमें बैटरी लगी है 12 वोल्ट 14 एम्पियर की बैटरी, चार से पाँच घंटे में फुल चार्ज कर देगा।
ये देखो भाई, किसान एग्रो का फास्ट चार्जर भी इसके साथ आपको दिया जाता है।
जी, इसके अलावा यहाँ पर एक फुटबॉल दी जाती है जिससे इसमें कचरा ना जाए अंदर।
जी। जी। पानी छन के जाए प्रॉपर।
हाँ जी सर, इसके अलावा ये एक हाई प्रेशर गन दी जाती है इसमें।
जी। गन छोटी लग रही है मुझे आपकी।
सर ये छोटी गन मैंने चला के तो दिखाई आपको, बड़ा धमाका है ये, इससे आप 30 फीट तक दूर स्प्रे कर सकते हैं।
जी। बागवानी में अगर किस जो हमारे जम्मू कश्मीर के किसान भाई है।
सर जम्मू कश्मीर में इतनी ज़्यादा जा रही है हमारी मशीन बागवानी के लिए, सेब के बागों के लिए इतनी ज़्यादा जा रही है।
जी।
हिमाचल में लीची के लिए, बिहार में बहुत ज़्यादा हमारी मशीन की डिमांड है, पूरे उत्तर प्रदेश में जा रही है आम के लिए।
जी।
तो और सब्जियों की खेती के लिए घर में जो गार्डनिंग करते हैं लोग, वो भी बहुत ज़्यादा खरीद रहे हैं इसको।
गन्ने की खेती के लिए भी।
गन्ने की खेती के लिए भी सर, जो घर में गार्डनिंग करते हैं माताएं बहनें, उनके लिए बहुत ज़्यादा जा रही है मशीन।
जी।
इसके अलावा घर में गाड़ियाँ धोने के लिए भी बहुत ज़्यादा जा रही है ये।
तो पहली बार ये ऐसा मॉडल आप ही ने बनाया और आप ही लेके आए।
जी सर, ये ऑल इन वन मॉडल है, सब लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं।
जी।
दिखने में भी इतना सुंदर है कि सब लोग खरीद रहे हैं, ऐसा लग ही नहीं रहा कि ये खेती के लिए है सर।
जी। जी।
इसके अलावा ये आपको ड्रिप इरिगेशन की किट मिलती है साथ में।
अच्छा ये भी साथ में रहेगा ये।
हाँ जी सर, ये साथ में फ्री मिलेगी आपको।
जी। और ये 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 कहाँ कहाँ कैसे इस्तेमाल किए थोड़ा इसके बारे में बता दीजिए एक बार।
सर ये ड्रिप इरिगेशन की किट है, ये यहाँ से खुल के ये यहाँ पे लग जाता है।
हम्म। हम्म। अच्छा ये वाला खुल जाएगा चूड़ी वाला और ये यहाँ पे लग जाएगा ऐसे।
हाँ जी, ये वाला खुल जाएगा, ये ये यहाँ पे लग जाएगा। इसके ऊपर आपका ड्रिप इरिगेशन वाला पाइप लगेगा यहाँ पर।
ये उसके बाद ये इस पे लग, ये लग जाएगा।
हाँ जी, ये इसके ऊपर लग जाएगा ऐसे, इसके ऊपर ड्रिप इरिगेशन का पाइप लगेगा ये वाला।
अच्छा ये लॉक हो गया। हम्म। ये वाला इसमें लग जाएगा और इधर?
ठीक है सर। इधर जो है, जो आप जो है इसको यहाँ पे लगा के इसको ड्रिप इरिगेशन में कनेक्ट करेंगे और यहाँ से आप इसको डिसाइड कर सकते हैं कितना आपको पानी भेजना है आगे, कितना नहीं भेजना है।
अच्छा और एक मोटर चलाओ या दो मोटर चलाओ जैसे जितना भी एडजस्ट करना हो।
हाँ, वो आपको आपको प्रेशर अपने आप से हिसाब से एडजस्ट करना है और कितना पानी आप आगे छोड़ना चाहते हैं, ये टंकी भी हम साथ में दे रहे हैं इसकी।
तो ये तो भाई जी पीयूष जी आपने कमाल कर दिया, भारत के अंदर किसानों को स्प्रे मशीन भी दे दी और उन्हें ड्रिप में इस्तेमाल करने के भी लिए दे दिया।
जी बिल्कुल सर, बिल्कुल।
जो भारत में हमारे किसान भाई पोलिया उसकी खेती करते हैं या नॉर्मल खेती करते हैं तो उन्हें आज तक ड्रिप वाला कोई ऐसा सिस्टम नहीं मिला और आपने ये बना दिया है।
बिल्कुल सर, जी। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। राजस्थान और महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा ड्रिप इरिगेशन चलता है, तो उनके किसानों की हमारे पास बहुत सारी इंक्वायरी आती थी कि सर ड्रिप इरिगेशन भी साथ में दीजिए, तो हमने इसके साथ ड्रिप इरिगेशन भी दे दिया है।
जी। जी। अब कहीं किसान भाइयों का सवाल ये है सर ये एक बार चार्ज करके कितने लीटर पानी स्प्रे कर देगा?
जी सर, ये आपका बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है, मैं इसका सीधा जवाब देता हूँ।
जी।
अगर आप इसको सिंगल चार्ज करते हैं एक बैटरी में, तो ये 300 से 400 लीटर पानी मारेगा इसमें।
जी। हम्म। जी।
लेकिन एक बहुत बढ़िया चीज़ मैं बताता हूँ, अगर आप इसको डायरेक्ट बैटरी से लगा के रखते हैं, चार्जर को लगा के रखते हैं, तो आपका अनलिमिटेड चलेगा।
जी। हम्म। यानी कि इसको डायरेक्ट भी चला सकते हैं।
जी, डायरेक्ट भी आप इसको चला सकते हैं।
इसे आप चार्ज करके भी चला सकते हैं और डायरेक्ट भी चला सकते हैं।
जी सर, आपके पास अगर बिजली की सुविधा पास ही है तो आप इसको डायरेक्ट लगाकर भी अनलिमिटेड चला सकते हैं। कितनी भी देर चलाओ, जितनी देर बिजली चल रही है उतनी देर चलती रहेगी।
अब ये बताओ घरों में जैसे कहीं किसान भाई ट्रैक्टर वगैरह धोना हो कार धोनी हो बाइक धोनी है वहां भी इसका इस्तेमाल हो जाएगा या नहीं?
जी बिल्कुल सर, उसी के लिए तो है ये।
अच्छा।
आपको अगर अपना ट्रैक्टर धोना है, गाड़ी धोनी है, घर में बागवानी है, उसमें स्प्रे करना है, तो उसके लिए सबसे बढ़िया मशीन है ये। ये अभी हम पोर्टेबल बैटरी स्प्रेयर हमने 50 मीटर पाइप लगा रखा है, आप देखिए, और हम यहाँ पे बागवानी कर रहे हैं, बागवानी में स्प्रे कर रहे हैं और ये देखिए बिल्कुल चोटी तक आपका पानी जा रहा है, 30 से 35 फीट।
जी। भाई सर इधर ही अमरूद के पेड़ पे भी।
ये लो सर, अमरूद पे भी करते हैं।
यानी कि सूटकेस जो स्प्रे मशीन है जो वहां पर रखी है उससे आप 50 मीटर लंबा पाइप लगा रखा है और बागवानी में स्प्रे कर रहे हैं।
जी बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, ये देखिए
तो भाई ये देखो पूरे 50 मीटर लंबा पाइप ये जा रहा है चारों तरफ। अच्छा ये आपका आम का पेड़ है इस पे भी आसानी से स्प्रे कर दिया इसने और यहीं की फोगिंग बन जाएगी इसकी।
इधर अमरूद पे कर दिया। ये देखिए आप, अब हमें यहाँ पे राजमा में करना है, ये हमने यहाँ पे फसल में करना है।
जी आप अपनी फसल में कर सकते हैं यहाँ पे। हाँ ये फोगिंग फो, करते चलिए। भाइयों ये देखिए स्प्रे, ये है 50 मीटर पाइप लगाकर आसानी से स्प्रे हो रहा है। किसान भाइयों जैसे कि आप अभी देख रहे हैं बागवानी में किस तरीके से स्प्रे कर रहा है, आप देखिए ऊंचे पेड़ों पर भी इसे आसानी से इसे स्प्रे हो जाता है। बाकी पीयूष जी एक बार ये बताओ, कहीं किसान भाइयों के सवाल जैसे कि आपने बताया भाई 300-400 लीटर पानी एक बार चार्ज पे कर देता है और ज़्यादा करना चाहे तो डायरेक्ट भी लगा सकते हैं।
जी सर, जी सर,
अब सवाल किसान भाइयों का ये है, अब उन्हें आप तो पाइप दे रहे हैं तीस फुट, अगर कोई किसान भाई ज़्यादा पाइप लेना हो चाहता हो, साथ में पचास मीटर यानी कि डेढ़ सौ फीट लेना चाहता हो, तो उसकी क्या कीमत रहेगी और वो भी है या नहीं लगा सकते हैं इसमें?
जी सर। जी सर। बिल्कुल सर, अगर आपको पाइप ज़्यादा लेना है, आप 100 मीटर तक पाइप लगा सकते हैं इसमें।
हम्म। जी।
ये पाइप देख सकते हैं आप, पिचासी रुपये मीटर हम पाइप रखते हैं, फाइव लेयर पाइप है, मेड इन इंडिया, एक साल की इसकी गारंटी रहेगी पाइप की भी।
जी। पाइप की भी सर्दियों में सिकुड़ने का तो नहीं है?
हाँ जी सर। नहीं सर, ये मेड इन इंडिया पाइप है, फाइव लेयर पाइप, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है, पिचासी रुपये मीटर पाइप होता है हमारा।
तो पचास मीटर पाइप में, अच्छा सौ मीटर पाइप में चल जाएगी पक्का?
जी सर, सौ मीटर पाइप में सर चला रहे हैं किसान लेकर। हाँ जी जी सर।
अच्छा तो भाई छोटा चाहिए तो छोटा पाइप भी ले सकते हैं, बीस मीटर चाहिए वो भी ले सकते हैं।
दस मीटर, बीस मीटर, तीस मीटर, पचास मीटर, सौ मीटर, कितना भी आप लेना चाहे ले सकते हैं सर।
बाकी एक बार पीयूष जी हमें स्प्रे करके दिखाइए दोबारा सूट के।
बिल्कुल सर, मैं ये देखिए सर आप कितना बढ़िया स्प्रे हमारी मशीन कर रही है यहाँ पर।
ये तो पच्चीस फुट लंबा स्प्रे कर रही है सर जी।
सर बिल्कुल 25 से 30 फुट लंबा स्प्रे आराम से करती है। ये देखिए हमने यहाँ पे राजमा के खेत में खड़े हैं अभी, और ये कितना शानदार स्प्रे कर रही है।
जी। और फोगिंग भी हो जाती है, फोगिंग करना है सर इससे।
फॉगिंग भी हो जाती है सर, ये देखिए आप इधर मैं फॉगिंग करके दिखाता हूँ आपको, यहीं के यहीं से फॉगिंग हो जाएगी।
अच्छा यहीं कहीं टाइट हो जाएगी ये।
ये देखिए,
अरे सर कितना ज़बरदस्त फोगिंग आ रही है। चलिए सर आ, इधर की साइड स्प्रे करते रहिए।
ये देखिए सर,
ये देखिए भाई सर बहुत ही ज़बरदस्त स्प्रे हो रहा है इससे।
ये देखिए सर कितना शानदार स्प्रे कर रही है। और यहीं से आपको दूर करना है तो दूर कर सकते हैं, यहीं से आपको फॉग करना है तो इसको ऐसे घुमाकर ये फॉगिंग हो जाएगी।
फोगिंग बड़ा अच्छा, ये इसे यहीं से आपने ढीला तो यहाँ से टाइट करिए, ये फोगिंग हो जाएगा। और अगर मशीन बंद करनी हो
ये और घुमा दीजिए, मशीन ये कहीं बंद हो जाएगी, वहाँ से सीधा मशीन बंद हो गई है।
और ये वहाँ से सीधी आपकी मशीन
इसका फॉगिंग का मैं फ़ायदा बताता हूँ आपको। जो लोग दवाइयों का स्प्रे करते हैं, आप देखिए बिल्कुल धुंध बना दिया है पानी का, ज़्यादा एरिया कवर करेगी और दवाई कम लगेगी, पानी कम लगेगा।
जी जी मिक्स्ड कर दिया जी। ये उतना ही फोगिंग कर देगी, यहाँ से लॉक कर दी और ये आपकी उतना ही।
जी सर, हाँ जी।
अगर लंबा फोगिंग चाहिए तो ये वाला ये तो ये वाला सही है।
लंबा फॉगिंग चाहिए तो ये कर सकते हैं, बिल्कुल सर, ये बिल्कुल गन्ने की खेती के लिए सबसे बढ़िया है।
ये गन्ने की खेती के लिए सबसे बढ़िया रहेगा ऊंचे।
तीस फुट पचास आपका पंद्रह फीट तक लंबा भी अगर गन्ना है तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी।
जी सर, आपने किसान भाइयों को ये तो बता दिया, ये सूटकेस स्प्रे मशीन बहुत ही ज़बरदस्त स्प्रे मशीन है।
जी सर,
बहुत अच्छा आपने पूरी फसल में स्प्रे करके दिखाया और आपने 50 मीटर का पाइप भी लगाकर इसमें स्प्रे करके दिखा दिया।
बिल्कुल सर।
अब तो मुझे यकीन हो गया भाई ये किसानों के लिए बिल्कुल सफल मशीन है।
जी
अब ये बताओ किसान भाई इसको अपने घर बैठे कैसे मंगा सकता है पूरे भारत में और क्या कीमत रखी है आपने इसकी?
सर, सबसे बिल्कुल सर, सबसे पहले मैं आपको इसकी गारंटी के बारे में बताना चाहूँगा।
जी
किसान एग्रो के पास आपको पूछने की ज़रूरत नहीं है, सब सामान की एक साल की हम गारंटी देते हैं।
जी।
इस मशीन की भी सब चीज़ों की एक साल की गारंटी है, गारंटी है सर, बदल के देते हैं।
वारंटी है, गारंटी है सर? कभी रला रहे हो?
अरे सर, किसान एग्रो में आपको कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये तो किसान भाई खुद कहते हैं कि किसान एग्रो का मतलब गारंटी हो गया।
जी जी
इसके अलावा इसकी कीमत हमने रखी है मात्र पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये, जिसमें पाँच हज़ार पाँच सौ में आपके घर तक पहुंच आएगी।
हम्म
पूरे भारत में किसान भाई कहीं पर भी मंगवा सकते हैं इसको।
जी
आपको मात्र पाँच सौ रुपये हमारे अकाउंट में पहले डालने हैं, बाकी का पैसा आप घर पहुंचने के बाद दे सकते हैं।
हम्म। यानी कि पाँच सौ रुपये बुकिंग अमाउंट देना है।
हाँ जी सर, सिर्फ पाँच सौ रुपये में आप ये मशीन अपने घर मंगवा सकते हैं।
किसान भाइयों अगर ये सूटकेस स्प्रे मशीन मंगाना है तो इसका स्क्रीनशॉट सर को भेज दीजिए।
बिल्कुल सर।
ये मात्र पाँच सौ रुपये में घर बैठे मंगाए इस मशीन को।
जी सर बिल्कुल।
और
स्क्रीन पर दिए गए जो नंबर हैं उन पर हमें कॉल कर सकते हैं सुबह नौ बजे से शाम को पाँच बजे तक। अगर हम कभी कॉल ना उठाएं तो हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करें, इस वीडियो का हमें स्क्रीनशॉट लेके भेजें, अपना पूरा एड्रेस भेजें और जी इसका बुकिंग अमाउंट भेजें और घर बैठे इसको मंगा सकते हैं आप।
तो किसान भाइयों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और मेरे हिसाब से जितने भी बागवानी वाले किसान भाई उन सभी को एक मशीन लेनी चाहिए, क्योंकि कमर पे लाद लाद के भाई कमर का भी धज्जिया उड़ गई, कमर की वज़न लाद लाद के किसान परेशान हो चुका है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल।
अगर आपको उससे छुटकारा पाना है तो ये सूटकेस वाली किसान एग्रो की ओरिजिनल मशीन, जो कि बहुत ही हैवी और कॉपर वाइंडिंग की मोटर के साथ बनी हुई है, तो बिल्कुल खरीदो। और भाई स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। बाकी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।
जय किसान।